दोस्तों, अगर आप भी कभी chrome ब्राउजर में YouTube studio को इस प्रकार से ओपन करते होंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, तो आपका क्या होता है, इस प्रकार से YT studio application open हो जाता होगा। तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन बताऊंगा और बस आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाकर आपको बस एक चीज़ को ऑफ करना है। उसके बाद दोस्तों आपका कभी भी YT studio application open नहीं होगा। और आपको मैं अपने मोबाइल में लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा। सबसे पहले वो सेटिंग को ऑफ करूँगा अपने सेटिंग में जाकर, और उसके बाद दोस्तों आपको मैं अपने यहाँ पे chrome ब्राउजर में फिर से आपको यहाँ पे YT studio open करके भी दिखाऊंगा। और दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट इस प्रकार से जो कि आप भी ये सेटिंग को कर सकते हैं और उसके बाद कभी भी आपका यहाँ पे YT studio open नहीं होगा। तो आपको कैसे करना है चलिए इस वीडियो को मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर इससे पहले मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो आपको क्या करना है, चलिए मैं चलता हूँ मोबाइल के सेटिंग को ओपन करता हूँ। दोस्तों इस प्रकार से अपना यहाँ पे मैं मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। इस प्रकार से ओपन कर लिया हूँ। और दोस्तों जैसे कि मेरा यहाँ पे सैमसंग का फ़ोन है तो यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिलता है जो कि देख सकते हैं ऐप्स का। लेकिन दोस्तों अगर आपका कोई अदर ब्रांड का फ़ोन है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ऐप्स मैनेजर का। तो आपको सिंपली यहाँ पे ऐप्स मैनेजर पर इस प्रकार से क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे सारा जो कि एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे जाना ऊपर सर्च बॉक्स पर और आपको यहाँ पे टाइप करना है YT studio. आप यहाँ पे देखते हैं इस प्रकार से YT studio आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे YT studio application मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस प्रकार से नीचे जाना है और नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, चलिए दिखा देता हूँ, जो कि सेट एज डिफॉल्ट का। तो आपको सिंपली सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ओपन सपोर्टेड लिंक। तो आपको सिंपली ओपन सपोर्टेड लिंक पर क्लिक करना है और दोस्तों आपका यहाँ पे रहेगा इन this app. तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है इन अदर ऐप। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इन अदर ऐप क्लिक करने के बाद चलिए मैं यहाँ पे chrome में जाता हूँ और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सॉल्यूशन हो गया है। दोस्तों आप मैं देख सकते हैं जो कि मेरा यहाँ पे chrome में YT studio open हो गया है। तो इस प्रकार से इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को भी लाइक कर देना।